नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत दिल से स्वागत करता हूं। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट शेयर करने वाला हूं। तो इस वीडियो में जरूर आप लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको कंपनीज के बारे में चर्चा तो जरूर करूंगा, उसके साथ साथ टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में बताऊंगा और मेरा कहाँ पे ट्रेड है, आ, कौन सा कंपनी के ऊपर, वो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो सारी जानकारी पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और इसी तरीके से अपडेट्स कंटिन्यू पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के साथ साथ लाइक भी करिएगा, क्योंकि उससे मुझे मोटिवेट भी मिलेगा और मैं नया नया कंपनी के बारे में चर्चा भी करूंगा। तो फर्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है राजेश एक्सपोर्ट। बहुत दिनों से जो कमेंट्स आ रहा था राजेश एक्सपोर्ट के ऊपर इतना बड़ा जो करेक्शन देखने को मिला, उसके पीछे रीज़न कौन सा है, चलो एक रीज़न के एक अंदाजा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। फाइनली देखिए, कंपनी के ऊपर मैंने जो कैपेक्स के ऊपर स्टडी किया तब मुझे एक चीज़ देखने को मिला कि कंपनी लास्ट थ्री इयर्स में कोई कैपेक्स को इंक्रीज ही नहीं किया। मतलब 2022 से लेकर 2022 23, सॉरी 2022 नहीं, 2021 से लेकर 2022 से 2023 तक और 2000 मतलब 23 के बाद अभी करंट जो ईयर चल रहा है वहाँ तक कंपनी के ऊपर कोई भी कैपेक्स नहीं देखने को मिला। सिर्फ 2023 में 721 करोड़ के आसपास कैपेक्स देखने को मिला था। इसका मतलब कंपनी खुद के बिजनेस के ऊपर इन्वेस्टमेंट ही नहीं कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे भी आपको शेयर करूँ तो आप बैलेंस शीट में देखेंगे तो कंपनी CWIP में इस बार उनचास करोड़ के आसपास कंपनी खुद के बिजनेस के ऊपर पैसा लगा। तो पैसा तो लगा है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, मगर कंपनी के ऊपर जो कैपेक्स को बढ़ाना चाहिए था, हर साल में कंपनी खुद के ग्रोथ करने के लिए ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए था, वो इन्वेस्टमेंट हुआ ही नहीं है। और उल्टा क्या हो गया, एफआईएस ने क्या किया, इस बार इंस्टीट्यूशन ने ईयर ऑफ ईयर बेसिस में माल बेचा, डीएस ने छोटा मोटा क्वांटिटी बेचा और रिटर्न ने कुछ खरीदारी नहीं किए। और आप देखेंगे तो एफआईएस ने जो माल बेचा तो वो कोई छोटे मोटे क्वांटिटी नहीं है, 2.85% के आसपास। अगर मैं इसी चीज़ को यहाँ पे मैं इन्वेस्टर के हिसाब से दिखा दूँ तो देखिए एफआईएस के पास कितना, पहले 17% के आसपास होल्डिंग हुआ करता था, आज 15.5% के आसपास होल्डिंग देखने को मिला है। इसका मतलब इंस्टीट्यूशन छोटे मोटे क्वांटिटी को यहाँ पे सेल ऑफ किया। क्यों? क्योंकि लगातार शेयर गिरते चले जा रहे हैं और यूएस जैसे कंट्रीज के ऊपर अभी भी रिसेशन जैसा सिचुएशन देखने को मिला है। और ये भी बताया जा रहा है कि दो हज़ार, मतलब पच्चीस के अंदर अंदर यूएस मार्केट में थोड़ा सा रिसेशन आने का चांसेस भी है। अभी आएगा कि नहीं आएगा वो तो अलग बात है, मगर अगर आए तो एक जितने सारे हमारा देश का आईटी कंपनी है, साथ ही साथ जितने सारे कंपनीज यूएस में बिजनेस कर रहे हैं, तो उसका तो धज्जियां उड़ जाएगा। तो मेरे हिसाब से उसी प्रेशराइज में राजेश एक्सपोर्ट के ऊपर एक गिरावट का माहौल देखने को मिला। बाकी इस कंपनी के ऊपर एक पॉइंट्स में और भी आपके साथ शेयर करूंगा, जो पॉइंट्स आपको यहाँ पे दिखेगा कि आरओसी एंड आरओई में उतना ज़्यादा दम नहीं है। तो दम नहीं है मतलब कभी भी इसका एवरेज 15% के ऊपर गई नहीं गया। एवरेज छोड़ दीजिए, किसी भी एक साल में 5 साल में भी एवरेज उसका खास नहीं है और आरओसी भी 5 साल में उतना खास नहीं है। और नेट मार्जिन के तो बात ही नहीं करूंगा, कंपनी उतना हाई प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ ही नहीं कर रहा है। और कंपनी के डेप्ट के बारे में बात करूँ तो डेप्ट एकदम कम होता जा रहा है, मतलब कर्जा एकदम ना के बराबर है। और कर्जा कम कहाँ से किया वो भी तो आपको जानना है ना, तो चलो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए पहले कर्जा कितना था, करीबन 4000, 5000, 8000 करोड़ तक। आज कर्जा कितना है, 627 करोड़ तक। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क ये आएगा कि सर कर्जा कंपनी ने कम किया, कहाँ से किया? देखिए कम-, कंपनी कर्जा जो कम किया वो कंपनी खुद के बिजनेस को, जब कंपनी का जो प्रॉफिट हुआ उस प्रॉफिट मार्जिन को कंपनी, अ, यहाँ पे आप चलो एक बार मैं आपको दिखाई देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो सेल्स कहाँ तक हुआ था, 80,000 करोड़, अभी कितना है 38,000 करोड़। तो 80,000 से 38,000, तो ऑलमोस्ट 50% से भी नीचे कंपनी का सेल्स डाउन हो चुके हैं और कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन भी यहाँ पे कम हो चुका है। तो इसके कारण कंपनी के ऊपर प्रेशराइज था। और दूसरी बात, कंपनी के ऊपर इंस्टीट्यूशन भी कुछ माल बेच रहा है तो उसका भी एक प्रेशराइज है। तो कहने का मतलब है ये जो लगातार लगातार जो गिरावट का माहौल यहाँ पे देखने को मिला है, यही एक वजह है कि इस कंपनी के ऊपर एक सेल ऑफ सिचुएशन देखने को मिले। अगर यूएस मार्केट थोड़ा सा स्ट्रांग हुआ तो सोचना इस कंपनी फिर से अप ट्रेंड में जाने के लिए वो तैयारी करेंगे, क्योंकि यूएस मार्केट में ही पूरा का पूरा बिजनेस कंपनी का चलता रहता है। यूएस में, साथ ही साथ यूरोप मार्केट में और जर्मनी और, अ, इस तरीके से कंट्रीज में कंपनी का बिजनेस सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या ओपिनियन है जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि मुझे जो लग रहा है अभी जो सिचुएशन बन रहा है, ये जो स्ट्रांगली इसका लोअर साइड का जो लेवल है 340 लेवल, इस 340 लेवल के नीचे अगर आए तो एक बड़ा सा फॉल देखने को मिलेगा और मुझे लग रहा है 240 लेवल तक आने का चांसेस रहेगा। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है रेलवे विकास निगम लिमिटेड, जिसका नाम है RVNL। तो RVNL के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी इसके ऊपर एक हायर सिचुएशन है जो आगे बढ़ने के दम रखते हैं, क्योंकि इस कंपनी, अ, जो गवर्नमेंट ने जो बजट अनाउंसमेंट किया तो बजट में रेलवे गवर्नमेंट के ऊपर पहले से ही एक बजट, अ, उन्होंने पब्लिश कर दिया और फाइनली इस बजट में उतना खास रेलवे के ऊपर कुछ बातचीत नहीं हुआ। तो फिर भी रेलवे के ऊपर जो बजट अनाउंसमेंट हुआ बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर और वंदे भारत ट्रेन के ऊपर बहुत ज़्यादा चर्चा हुआ, जिसके ऊपर बहुत सारे new train Vande Bharat train market में आने वाला है। और आप सभी जानते हैं 200 ट्रेन के ऑर्डर जो है वो वंदे भारत का जो ट्रेन का ऑर्डर है वो RVNL उसको कम्पीट करने वाला है। तो सोचिए RVNL का कितना हाई ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिलेगा। एक, एक डेटा मैं आपको दिखाऊंगा, कंपनी का जो मेनली बिजनेस है वो कहाँ से आ रहा है, न्यू लाइंस, न्यू लाइंस बिछाने में 42% में कंपनी का रेवेन्यू न्यू लाइंस बिछाने में आ रहा है। उसके साथ साथ डबल जो लाइंस है, जो डबिंग्स है, जो सॉरी डबलिंग है, उसके ऊपर 28%, मेट्रो प्रोजेक्ट के ऊपर 13% और साथ ही साथ बिजनेस डेवलपमेंट के ऊपर 7% और साथ ही साथ जो कन्वर्सन्स है, जो, जो गैजेट्स कन्वर्सन्स है उसके ऊपर 2%। तो बेसिकली देखा जाए तो कंपनी का जो मेनली बिजनेस है वो रेल लाइंस बिछाने के ऊपर है। तो कंपनीज के ऊपर अच्छा खासा फ्यूचर में ग्रोथ होने का चांसेस इसीलिए है क्योंकि अगर बिजनेस पर्सपेक्टिव व्यू से अगर देखूँ तो कंपनी का R O C and R O E दोनों ही आपको बेस्ट तरीके से देखने को मिलेगा। मान लेता हूँ कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन उतना खास नहीं है, फिर भी कंपनी के ऊपर डेप्थ एकदम धीरे धीरे करके कम होता जा रहा है। एक टाइम कंपनी का डेप्थ 3 साल में 1% के आसपास चला गया था, वो डेप्थ अभी कम होकर 0.88% के आसपास पहुंच चुके हैं। तो कहने का मतलब है अभी कंपनी के ऊपर थोड़ा सा प्रेशराइज है। इस प्रेशराइज को कंपनी रिकवरी कर सकता है क्योंकि कंपनी ने क्वार्टर रिजल्ट में कभी भी हाल नहीं छोड़ा। पिछले बार का जो सेल्स था उससे थोड़ा सा कम तो हुआ, मगर कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन में थोड़ा सा इम्पैक्ट आया था। आ, मतलब इम्पैक्ट आया था मतलब पिछले सालों में जो रिजल्ट हुआ उससे कंपनी का ज़्यादा प्रॉफिट इस बार देखने को मिले। सेल्स में थोड़ा सा प्रेशराइज था, मगर सेल्स को मेंटेन करने के बाद, एक्सपेंस को कंट्रोल करने के बाद कंपनी नेट प्रॉफिट को बढ़ाता हुआ देखने को मिले। ठीक, अच्छी बात है किसी भी कंपनीज के ऊपर। तो रही बात इस इन्वेस्टर के, तो देखिए इन्वेस्टर आज इंस्टीट्यूशन थोड़ा-थोड़ा करके क्वांटिटी ऐड कर रहा है। जैसे एफ एस के पास होल्डिंग पहले आ, नहीं था, आज वो होल्डिंग बढ़ चुके हैं। उसके साथ साथ डी एस के पास भी होल्डिंग्स यहाँ पे लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। तो एक प्लस पॉइंट है कंपनी के लिए। बाकी आप समझदार हैं, समझदारी से काम करिएगा। और रही बात इस कंपनी के चार्ट पैटर्न का, जिस तरीके से यहाँ पे लंबा जर्नी ब्रेकआउट होने के बाद लंबा जर्नी हो चुके हैं, मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ कि यहाँ पे एक रेंज क्रिएट होना चाहिए। यहाँ पे एक रेंज मतलब इसी रेंज के ऊपर कंपनी के कुछ दिन टाइम बिताना चाहिए। अगर इस रेंज में कुछ टाइम बिताए उसके बाद फिर से ब्रेकआउट हुआ तो एक मोमेंटम जर्नी देखने को मिल सकता है। क्योंकि डायरेक्टली जब शेयर भागते ही चले जा रहे हैं, भागते ही चले जा रहे हैं, उसको फोमो बाइंग कहा जाता है। तो फोमो बाइंग में कभी भी एंट्री मत लीजिएगा, क्योंकि कभी भी कभी ना कभी कंपनी शेयर क्रैश हो सकते हैं। अगर कुछ लेवल्स में होल्ड करे, कुछ जगह पे वो होल्ड करे, उसके बाद ब्रेकआउट करे, तो तब इस कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा ग्रोथ होने का चांसेस देखने को मिल सकता है। बाकी आप इस कंपनी के ऊपर ओपिनियन क्या रखे हैं, आपके क्या ओपिनियन है, जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है रेलटेल। ये भी एक गवर्नमेंट कंपनी है और रेलटेल का जो बिजनेस है उस बिजनेस के बारे में चर्चा करूँ तो इस कंपनी के ऊपर एक पॉजिटिव पॉइंट मुझे बहुत शानदार लगा, जो लास्ट 3 इयर्स में कंपनी कंटिन्यू मेंटेन कर रहा है उसका कैपेक्स। देखिए कंपनी का जो कैपेक्स था, पहले जो कैपेक्स था वो 2021 में कंपनी के कैपेक्स था सिर्फ 89 करोड़, उसके बाद वो बढ़ के हो चुके कितना 115 करोड़, उसके बाद वो बढ़ के हो चुके एक सौ, अराउंड 177 करोड़, और अभी जो करंट ईयर है, करंट जो ईयर चल रहा है उसमें 231 करोड़ के आसपास कैपेक्स को बढ़ा चुके हैं। तो एक हाई ग्रोथेबल कैपेक्स को कंपनी इंक्रीज किया है। तो मेरे हिसाब से एक बेस्ट पॉइंट है, जब कोई कंपनी खुद के कैपेक्स को बढ़ाता है तो उसका ग्रोथ होने का चांसेस है। तो कितना ग्रोथ हुआ मैं आपको बता दूं, अलग लेवल का यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। आप खुद ही देख लीजिए, सेल्स ये क्वार्टर क्वार्टर बेसिस में तो 11 परसेंट का ग्रोथ हुआ, मगर ईयर ऑफ ईयर बेसिस में 47 परसेंट का ग्रोथ हुआ। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन छोड़ ही दीजिए, मैं मान लेता हूँ नेट प्रॉफिट को। नेट प्रॉफिट देखिए क्वार्टर्स में थोड़ा सा लॉस हुआ, चलो कोई बात नहीं, मगर ईयर ऑफ ईयर बेसिस में 100 परसेंट, एक साल में 100 परसेंट कंपनी प्रॉफिट जनरेट किया। तो 100 परसेंट प्रॉफिट का ग्रोथ करना इतना आसान नहीं है। तो सोचिए कंपनी कितना हाई ग्रोथेबल सिचुएशन में आगे बढ़ रहा है। और इसकी और एक पॉइंट्स मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, कंपनी का जो बिजनेस है वो बिजनेस में टेलीकॉम सर्विसेज के ऊपर 75% और प्रोजेक्ट वर्क सर्विसेज के ऊपर 24% रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। और बाकी देखिए ऑल ओवर इंडिया से ही कंपनी का बिजनेस चला है। तो मेरे हिसाब से एक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कंपनी हाई ग्रोथेबल सिचुएशन में है, क्योंकि टेलीकॉम सेक्टर में टेलीकॉम सर्विसेज और वो भी रेलवे गवर्नमेंट के ऊपर टोटली प्रोवाइड यही कंपनी करते हैं। तो इसका एक नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट कुछ अपकमिंग ईयर में इसका ग्रोथ और भी बढ़ने वाला है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा रेलवे के ऊपर गवर्नमेंट फोकस रखे हैं और टेलीकॉम सिस्टम, नेटवर्क सिस्टम के ऊपर जो कंपनी काम कर रहा है उसका ग्रोथ होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। क्योंकि आज हम लोग क्या करते हैं, अगर पैसेंजर ट्रेन को भी, मतलब पैसेंजर ट्रेन में एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए हम लोग घर बैठे ही टिकट बुकिंग कर सकते हैं, घर बैठे ही ट्रेन को ट्रैक कर सकते हैं कहाँ पे है। तो ये कहाँ से संभव हुआ? ये टोटली नेटवर्क के सिस्टम के माध्यम से संभव हुआ और इसी कंपनी उस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है। तो सोचिए रेलटेल के ऊपर एक अच्छा खासा ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिल सकता है। बाकी देखिए इसको कहने का कोई ज़रूरत नहीं, कंपनी लगातार एक देखिए मैं पहले भी बोल चुका हूँ, जब भी कोई कंपनी एक रेंज बनाए, एक रेंज क्रिएट करे, तो सोचना उस रेंज को अगर ब्रेकआउट करे तो सोचना उसके बाद एक बड़ा धमाका होगा। तो यहाँ पे एक बड़ा धमाका हुआ, फिर से देखिए यहाँ पे एक रेंज क्रिएट किया, उसके बाद फिर से बड़ा धमाका हुआ, फिर से यहाँ पे एक रेंज क्रिएट करने का कोशिश कंपनी कर रहा है। अगर यहाँ पे रेंज क्रिएट करे और उसके बाद अगर ब्रेकआउट करे तो एक बड़ा लंबा सा जर्नी देखने को मिल सकता है। बाकी आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना, क्योंकि मेरे वीडियो में सारी चीज़ आपको सीखने को, नए नए चीज़ देखने को मौका मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया वो भी कर सकते हैं, जहाँ पे आपको हमेशा मार्केट रिलेटेड अपडेट शेयर करता रहता हूँ। तो चलो देख लेते हैं नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है सुंदर मैग्नेसिस एंड आयरन्स मतलब लिमिटेड। तो इस कंपनी एक देखा जाए तो माइनिंग कंपनी है और इस कंपनी के ऊपर एक धमाका परफॉर्मेंस देखने को मिला। इसका एक साल के लो प्राइस था 970 और आज 3000 के ऊपर कंपनी का प्राइस चल रहा है। तो 970 से 3000 मतलब कंपनी आपका फंड दो गुना कर दिया एक साल के अंदर अंदर, सॉरी तीन गुना कर दिया आप एक साल के अंदर अंदर। तो इस कारण के वजह से कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो अपडेट है कंपनी का BONUS का। कंपनी देखिए आज के दिन आपको BONUS देने वाले थे, हर एक के बदले दो शेयर, सॉरी हर एक के बदले पाँच शेयर। तो फाइनली डेट आ चुके हैं, तो कितने सारे लोगों को BONUS मिला मुझे जरूर कमेंट्स करना। वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।